आउद रहो को हुआ करने वाले मजदूर बाई बहən आज है हम पश्ले एक साल से लिभी के अंदर भाजपा वालों के गुंडागर्दी चल रही है सीलिंग के नाम पे इन्होंने हजारों हजारों दुकाने सील कर दी अब फैक्टरियां सील करनी चालू कर दी और कई कॉलोनियों में घरों के भी नोटेस आगाए घर भी सील करने वाले हैं पहली चीज तो यह कि डिली बहुत सारी कॉलोनिया डिली के अंदर ऐसी है जिसमें अगर लेंस लेके कानून लगाया जाए तो मुझे लगता है 70-80% डिली सील हो जाएगी सबके घर सीलो जाएंगे सबके दुकाने सीलो जाएंगे सबके वैक्ट्रियां सीलो जाएंगे इस तरह से तो पूरी दिल्ली इनको सील करनी पड़ेगी पूरी दिल्ली खाली करनी पड़ेगी पिछले एक साल से इन्होंने डंडा चला रखा है केंदर में बीजेपी की सरकार हैं MCD में BJP की सरकार है डीडिये में BJP की सरकार है इन तीनों के अंडर में आती है यह सारी सीलिन कि इसका एक ही समधान था चार लाइन का यह जो बार पर अध्यादेश होटी क्या बला है अध्यादेश मतलब कानून चार लाइन का कानून लाना है बस मोदी जी को संसद में चार लाइन का कानून लाना है उस कानून में ये लिखना है कि भई आज दिल्ली में जो जहां रह रहा है और जो जहां फैक्टरी है और जो जहां जिसकी दुकान है उसको अगले पान साल तक नहीं तोड़ेंगे उसको अगले पान साल तक सील नहीं करेंगे और सारे मिलके इसका कुछ ना कुछ समधान निकालेंगे कहीं पर आपको दुकानों को रेगुलराइज करना पड़ेगा कहीं आपको इंडस्ट्री को रेगुलराइज करना पड़ेगा कहीं जहां पे लोगों के रिहाइश है, मकान है, वहार रेगुलराइज करना पड़ेगा ये सारे कानून, लंबे-लंबे कानून बनाने में टाइम लगेगा लेकिन एक लाइन, चार लाइन का एक कानू ला सकते हैं, मोदी जी चाहें तो वो कानून यह वह आज जहां जिदिल्ली में, जहां जिसकी पॉल्यूशन ना होनी चाहिए फैक्टरी पॉल्यूशन से दूसरों को तकलीफ होती है बिना पॉल्यूशन वाली जहां जिसकी जो फैक्टरी है, जहां जिसकी जो दुकान है, जहां जिसकी जो रहाइश है, जो भी जहां रह रहा है उसके मकान को नहीं तोड़ा जाएगा, उसकी फैक्टरी को सील नहीं किया जाएगा उसके मकान को सील नहीं किया जाएगा, उसके दुकान को सील नहीं किया जाएगा ये ठीक बात है जी हो सकता है कि नहीं हो सकता है यह ही चाहिए, तो यह क्यों नहीं कर रहे बाई सार, एक सार हो गया पूरी दिली दुखी हो रही है, इतनी दुकाने सील कर दी में, कई राकों में गया था, कई मार्केट में गया था, जापे दुकाने सील होई थी, लोग रो रहे, अब 8-8-9-9 महिने से उनकी दुकाने सील पड़ी है घर में खाने को निया बच्चों को स्कूल से निद्वा दिया नाम कटवा दिया बच्चों का और इतने अमीर अमीर आदमी वहा करते थे आज घर में खाने को नहीं हो गया अब अगर यह सारी फैक्ट्रियां सी लोग यह आज इतनी मुझे लगता है यह तो दस पर कर देंदर अंदर अगर ले रोजार हो गे मोतीझी कहरे थे मैं 2 करोड़ लोगों को ओनो किरी दूंगा 2 करोड़ लोगों को नोखरी देनी तो दूर की बात है कम से कम किरी खीनों तो मत हुद् eighteen दोस्तों इसके मेरे को दोरी कारण जराते हैं यह क्यों नी कर रहे हैं एक तो कई लोगों का यहां तक कि भाजबा वालों का भी यह मानना ही हो जो दुकाने बंद कर रहे हैं सारी यह बड़ी-बड़ी मंट्टी नेशनल कंपनिया लेके आएंगे जी वालमाट हो गई और यह बड़ी-बड़ी कंपनिया लेके आएंगे छोटी-छोटी सारी किराने की दुकान यह सारी दुकाने बंद करने जा रहे हैं अब उन बड़ी-बड़ी फॉरेंड की कंपनियों के साथ यह जितने अपने मॉल है ना इस किसम के यह मॉल तो बहुत छोटे हैं इस तरह के 20-20 कि एंगे लिए मॉन कोने बड़े मॉल आएंगी बड़ी-बड़ी अविजश की कंपनियाảं अएंगी उनके साथ बाजबागा के संस्क्राइट की जी कि क्या सेटिंग है में कूण नहीं पता कि को रिश्टेदारी तो नहीं है कि प्यार मार्ट वाले तो नहीं से रिष्ट आपके दुकाने और आपके मार्केट बंद करेंगे एक तो ये पूरी साजिश चल रही है और दूसरा ये दिल्ली के लोगों से बदला निकाल रहा है पिछले तीन साल से पिछले तीन साल पहले आपने हमको सत्तर में से सड़ सड़ सीट देखी इनको सातों MP बेजे थे आपने सातों MP सांसद BJP के दे थे आज तीन साल के बाद दिल्ली के अंदर सारी जनता कहती है जी जितने काम आपने हमको दिये थे आपने हमको स्कूल का काम दिया था आपसे पूछना चाहता हूँ स्कूल ठीक हो गए नहीं हो गए सरकारी स्कूल अच्छे हो गया होंगा आधकड है करते हो दिल्ली के सारे अस्पे Dennal कवा जाता है पूरी दिल्ली के अंधर आपने हमको पानी का काम दिया था लोगों का पानी मुफ्त कर कर दिया तृबिस अजार लीटर कई पानी पोचा लिया भी कई हो में बाकि ए अगले 2-3 साल में जितना बचाइव कॉलो या मान भी पानी पहुचा दें उसी वर का काम दिया था zij कीं को महिंख अगले उन्होंने तीन साल में साड़े तीन साल में क्या करा इन्होंने एक ही काम करा जितने काम मैं करता था हर काम इन्होंने टांगड़ाई है हम महला क्लिनिक बनाना चाहते हैं इन्होंने महला क्लिनिक की फाइल रोक ली हम CCTV कैमरे लगाना चाहते थे आपके इन्होंने CCTV कैमरों की फाइल रोक ली हम आपके लिए सड़के बनाना चाहते हैं स्कूल बनाना चाहते हैं इन्होंने स्कूल की एस्पतालों की फाइल रोक ली इन से लड़ लड़ के लड़ लड़ के मैंने इन से फाइले क्लियर कराई है मेरा दिल जानता कैसे पिछले चार साल से मैं दिल्ली चला रहा हूँ लेकिन मैं बार बार यही सोचता था कि दिल्ली वालों को तकलीफ नहीं होनी जी लिखना भी है जो इना ने सीलिंग का मुद्दा चालू किया है इससे तो पूरी दिल्ली भरबाद हो जाए दिवाई साथ अब यह मनोश्तिवारी नाटक करता है एक दिन जाके सीलिंग तोड़ के आ जाएगा बता मैं चैलेंज करता हूँ आज मनोश्तिवारी को तेरे को तो सजा भी नीदी सुप्रीम कोट ने अब हिमत है तो दिल्ली की सारी सीलिंग तोड़ के दिखा नाटक क्यों करता है एक सीलिंग तोड़ी थी तुने है अगर हिमत है तो सारी सिलिंग तोड़ने के लिए ऐसे ठोड़ी होता जनता जानती है नाटक कर रहा है इस तरह साथ सोड़ी समादान समादान तो एक ही है जी इसकी समस्या का चार राइं का कानून अना है अभी जैसे नरेश भाई गरें नेखा एक सक्षाइब दिसमबर में विजें उसके पहले लड़ेश भाई मैं कहना चाहते हूं दोनों काम करने पड़ेगे एक तो सांसदों कि घर का गिराओ करना पड़ेगा और एक संसद को संसद का गिराओ करना पड़ेगा मैं मुख्य मंतरी होंगा लेकिन मैं आपके साथ ढ़िए और अगर आपको जुरूरत जुरूरत को अगर आपके साथ किलाओंगा चिंता charterरा और अगर ये ना लेके आएं तो सातो सीट आम अद्मी पार्टी को दे देना आज मैं आपको यहां पर कहने जा रहा हूं जितने सातो हमारे बने के पिछली बार आपने गड़बड कर दी उसको जिता दिया इपके यो गड़बड ना कर देना सातो सीट देना भाईज़ा अब संसद के अंदर धर्ना दिलगा देंगे संसद के बाहर नहीं निकलने दूए मेरे सातो संसदों को जब तक आपका सीविंग कारौण नहीं हाजएगा तो दोस्तो जादा बात मैं नहीं कहुँगा मैं समझ सकता हूँ आप लोगों की तकलीफ जब रोजी रोच्ट्री जाती है तो लोगों को क्या तकलीफ होती है लेकिन मैं आपके साथ खड़ा हूँ संघर्ष में भी खड़ा हूँ अभी तक जितने संघर्ष किये उपर वाले की देया से उसमें सफलता मिली है मेरा मन कहता है कि इस मुद्धे पर भी अपने को सफलता मिलेगी अगर मोधी जी को थोड़ी सी भी फिर कहेंगे बाशा कराब होगी मेरा मोधी जी से निवेदन करूंगा कर दो नहीं तो फिर भाजपा के एक भी आदमी को अपनी गली में मत कुसने देना फिर दिल ले के अंदर किसी को भी बहुत बहुत शुक्री पाठ साल पहले तलंगाना की जनता ने एक सपना देखा था एक नए तलंगाना का सपना देखा था आपने सोचा था कि आपका पैसा आपका पानी आपका धन आपके भविश्य के लिए इस्तिमाल हो आपने नीलू, निदलू, निमकालू सप्ना देखा था और आज आप अगर यहाँ इन जण्डों को देखें तो तेजी से हवा चल रही है यह रोजो मेरे इकड़ा यह कांग्रेस पार्थी जण्डा यह मत्ता हुआ का उपन जूसतु नर। यह जो हवा है, यह कांग्रेस पार्थी की हमारे अलायंस पार्थनर्स की हवा है और यह केसियार जी को तेलंगाना की चीफ मिनिस्टर्शिप से हटाने वाली हवा है यह रोजो मेर्जूस्तु न यह विपलवम कांग्रेस पार्थी प्रजा कूटमी उक्का यह उपो रेपो केसियार नो गद्य दिन चड़ाने की यह उपो उपयेगा पड़तूंदे तेलंगाना ने केसियार जी पे भरोसा किया था उन्होंने सोचा था कि आपके चीफ मिनिस्टर तेलंगाना का सपना पूरा करने का काम करेंगे मगर आज तेलंगाना के हर युवा को हर किसान को मालूम है कि केसियार जी ने तेलंगाना के सपने को दोका दिया जनता जानती है कि जो सपना देखा था वो पूरा नहीं हो पाया जब सरकार बनी थी आपपर कर्ज नहीं था यपड़े ते प्रपुत्वम एर पड़े दो आप प्रपुत्वम लो येलांटी मेलू जर्ग लेदू सत्रा हजार करोर रुपय का सर्प्लस था सत्रा हजार करोर रुपय का सर्प्लस था पड़िएड वेला कोटल रुपयल मिगलू बच्चेट तो राश्टर मुन न दी और आज तेलंगाना पर दो लाख करोर रुपय का करजा है इरोजो तेलंगाना राश्टर बच्चेट रुणड लक्षल कोटल को आदा हैं परगिंदे हर परिवार पे दो लाख रुपय से जादा करजा है और तेलंगाना के हर नागरिक पर साथ हजार रुपय का करजा है इरोजो तेलंगाना राश्टर बच्चेट रुपयल रुपयल आप पूर न दी तेलंगानों का हर वियक्ति पर करज है मगर केसियार जी के बेटे की आमदनी 400% बढ़ती है इरोजो तेलंगाना लो प्रती वेक्तिमीदा प्रती वेक्तिनेतिमीदा अप्पूर न दी केसियार कोड को आदा है मात्रम नाल वंदल शातम परगिंदे और जो कॉंग्रेस पार्टी ने आपको काम प्रोजेक्ट्स दिये थे हर एक प्रोजेक्त को केसियार जी ने रीडिजाइन किया कॉंग्रेस पार्टी येवाइत प्रोजेक्टुल प्रारंबींचिंदो आ प्रोजेक्टल नन्निटिन गुडा केसियार कारू रीडिजाइनिंग अंजप्पी मल्ली कोत्तगा मदल बेट्टिनरू कॉंग्रेस पार्टी का प्रणिता का प्रोजेक्ट पचास हजार क्रोड का प्रोजेक्ट था कॉंग्रेस पार्टी मदल बट्टी न प्रानित चे वेला प्राजेक्ट या भई वेला कोटल रूपायले तो मदल बट्टी इंदि केसीर जी ने नाम बदला कलेशवरम प्रोजेक्ट नेया नाम दिया केसीर जार परमार्च और कालेशवरमाने प्राजेक्ट परमार्च और प्रोजेक्ट का दाम 90,000 करोड रुपे कर दिया सिरफ नाम बदलने के लिए केसी आर जी ने 40,000 क्रोड रुपे आपसे ले लिए मिशन का कतिया एन भागी रता में पुराने टैंक्स को पेंट करने के लिए पैसा लिया और ये धोका किस्से किया युवाओं को वाइदा किया था कि एक लाख युवाओं को रोजगार देंगे मैं तलंगाना के युवाओं से आपसे पूछना चाहता हूँ पिछले सारे चार साल में KCR जी ने कितने युवाओं को रोजगार दिया अपने परिवार के चार लोगों को आपके चीफ मिनिस्टर ने रोजगार दिया आयने कुटुम्बम लो उन्डे नलुगुर कुटुम्ब सपिलेकु मात्रमें उद्योगालु इच्छिन्डु चार लोगोंने चार करोड लोगों का भविश्य चीना इनलुगुरे नालुको अट्ल तेलंगान प्रजलयक का बाउशेत्तुनो नासन अंजेशिन्डु प्रारंबिन्चुन्दि मगर केसी आरजी ने उनकी भी मदत नहीं की काने चंद्रसेकर रावगारु वालल कूडा मदती वकुन्टा अन्यायम चेडम जर्गिंदि महिला है इस प्रदेश की रीड की हटिये महिलले जातियोक का संपधा कुटुम्ब पेतलु उनके बिना तेलंगाना आगे नहीं बढ़ सकता है वालल महिलाल भागस्वामें लेकुन्टा तेलंगाना अपुरुद्धी जर्गने जर्गदु इसलिए कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आते ही एक लाक रुपे ग्रांट हर सेजी को देगी अंधु कोसे में मैललनों लक्षयादिकारलों चेडानिके ड्वाकरा संगालको लक्षय रूपायलों उच्चतंगा इवड़म जर्गुतुन्दी कांग्रेस प्रभुत्वमलों और पात्सो करोर रुपे हम विमेन एंटर्प्रिनर्स के लिए बैंक लोन दिल्वाएंगे प्रत्ति वक्कर की एदोव का आशेस उपिछिंडों उन्होंने डबल पेडरूम गर देने का वायदा किया था केजियार गारु डबल पेडरूम इनली स्थानी पेदोलक आशेस उपिछिंडों बाईस लाख घर देने की बादकी कहा बाईस लाग का वाईदा और पाँच हजार की सच्चाई SC और ST भाईयों को जमीन देने का वाईदा किया था दली तो लगो गिरजर लगो भूमल गुड़ा इस्तान जपे वारो मने को हामी वडम जरगेंदे वो भी वाईदा खोक्ला निकला भूमी इस्तान ना हामी गुड़ा मोसम गा मारी पहिंदे तो हमारी गटबंदन की जो सरकार आने वाली है वो आपको घर देने का काम करेगी और जमीन देने का काम करेगी और हमारा चीफ मिनिस्टर दिन भर तेलंगाना के युवाउं को रोजगार देने का काम करेगा तेलंगाना युवकुलको प्रत्ती चेती की पनिगल पिचड़ं जरगुतुंदे तीन हजार रुपे का अनेंप्लोईमेंट अलावंस दिया जाएगा तेलंगाना निरुद्योग युवतको नेलको मूड वेला रूपेला निरुद्योग भृति गुड़ा युवड़ं जरगुतुंदे और पहले साल हमारा हमारी कोशेश होगी कि एक लाग युवाउं को सरकारी और प्राइवेट नोक्री दी जाए केसियार जी ने पूरा का पूरा फाहिदा एक परिवार को दिलवाया और उनके मित्रों को दिलवाया केसियार गारो मत्तान के मत्तम आदा याने वाला कुटुमबान के वाला बंदूल को कांट्राक्टर लेकु मात्र में कट्टा पेटड़ं जर्गेंदी तेलंगाने की गरीब जंता को अगर स्वास्त की जरूरा तो शिक्षा की जरूरा तो तो लाखो रुपए देने परते हैं तेलंगान पेदा वाला को शिक्षे ना इवडाने की लक्षेल रूपायले कर्चा हुतूंदी स्वास्त के लिए अगर एमराई की जरूरा तो एक्सरे की जरूरा तो तो प्राइवेट हस्पताल में हजारो रुपे देने परते हैं वाला आर्वाट्य परिक्षेल चें किसान का परिवार युवा लाखो रुपे देने पड़ते हैं यह रोज वाईद्य सहाय मंदाल अंटे राई तो लगाने युवा को लगाने लक्षेल रूपायल कर्चा हुतूंदी यह आपका पैसा है कॉंट्रैक्टर्स का और एक परिवार का पैसा नहीं है यह रोज कर् पूलो प्रजल गटिन पन्नलो अधि कांट्रैक्टर लोगो केसी और बंदूल सुमो का दू यह पैसा कॉंग्रेस पार्टी आपको वापिस लोटाने जारी है यह पैसल मुत्तम पेद प्रजल कुछंदे विदंगा कॉंग्रेस पार्टी चरियल दीश कुटूंदी पाच लाक रुपए का मुफ्ति लाज कॉंग्रेस पार्टी करवा के देगी हर मंडल में 30 बेट का हस्पताल बना जाएगा और घर बनाने के लिए हर परिवार को पांच लाक रुपए दिये जाएंगे और जो शक्ती आज एक परिवार के हाथ में है वो शक्ती तेलेंगाना की पंचा है तो हाथ के हाथ में की जाएगी इरोजु अधिकार मत्तम वक्क कुटुम्बन चेतुले हुन्दी आधिकारानी गुंचकोनी पेद प्रचलक अंदरी खुड़ा अधिकारम लोग भागस्वामें कल्पिच्चड़न जर्गुतुंदी थोड़ा समय नैशनल लेवल के भी बात करना चाहता हूँ नेनु कुंत समयम जाती है राज की आलन गुड़ा मीतो चर्चिन चदल्च कुननन। दिल्ली में नरेंद्र मोदी जी है और तेलेंगाना में केसी आर जी दिल्ली लो नरेंद्र मोदी जी को जरुवत पड़ी थी आपके चीफ मिनिस्टर ने उनकी पूरी मदद की लोक सबलो राज्य सबलो आउसमय नपड़ल्ला नरेंद्र मोडी गार की केसी आर गार संपूर्नमयना मदद तुपलकडम जरुगिंदी नरेंद्र मोदी जी देश को बाटने का काम करते है नरेंद्र मोडी गारु देशनी विबजिंचे पानि मिदा येपड़ निमाग नमाई उन्टारु देश में नफरत्फल आते हैं देश प्रजल मध्या वाइसम्यालनू रेच्छ गोड़तारु और जो उन्होंने देश में किया चाहे वो गलितों की किलाफो आदिवासियों के किलाफो मैनोरिटीज के किलाफो वो तेलेंगाना के चीफ मिनिस्टर के बिना नहीं कर सकते थे इरोजु देशमलो दलितुल पक्टा आदिवासिल पक्टा मैनार्तुल पक्च्छ एदैत विवच्छ चूपिस्तु नड़ो नरेंद्र मोडिगारु अधी केसियार्गर मद्दतु लेकुंटा यलांति पनलु गूडा मोडिगारु चैयलेरु जब हम नरेंद्र मोडिजी के खिलाफ लोकसभा में लड़ रहे थे जमीन अधिकरन बिल के बारे में लड़ रहे थे किसानों की जमीन बचाने के लिए लड़ रहे थे मैं पार्लमेंट में उनके किलाफ लड़ रहे थे तो उनकी मदद टी आरेस के लोग कर रहे थे और मुझे साफ याद है कि हर बिल में टी आरेस ने नरेंद्र मोडी जी आरेसेस और संग परिवार के मदद की प्रति विशयमना कुर्तुंदी पार्लमेंट लोग पासेन प्रति बिल्ल को केजी आरेंद्र मोडी की आरेसेस को संग परिवार को संपूर्ण मेन मदद पलकड़न चरिगेंदी यह जो टी आरेस पार्टी है इसका नाम तेलंगाना राष्ट्र समेथी नहीं है इसका नाम तेलंगाना राष्ट्रिय संग परिवार है ये संग परिवार और बीजेपी की बीटी में इस बात को आप मत बूलिये और चाहे वो M.I.M. हो चाहे वो T.R.S. हो इनका लक्ष है कि कॉंग्रेस परिवार बीजेपी को नाशनल लेवल पे नाहरा पाए ये वैना M.I.M. गाने T.R.S. गाने इरोज कांग्रेस परिवार बीजेपी नी गद्य दिन्चाले नानुकुंटूंदो आ लक्ष है मेरे कुंटा बीजेपी के विल इत्तर मद्दती वड़म जर्गुतूंदी अगर T.R.S. सचमुच में तेलंगाना राष्ट्र समेती होती तो आपके चीफ मिनिस्टर नरेंद्र मोधी जैसे व्यक्ती की मदद नहीं करते निसंगने KCR गारू निसमयना तेलंगाना वादय आईते नरेंद्र मोडी गार की यलांटी परिष्टितुलो मद्दत इच्चुंडे वाडुकू हाने लोग सबा में राज्य सबा में T.R.S. के वेंपी से का कि तुम लोग बीजेपी की मदद क्यू कर रहो हर बिल में चाहिए वो जमीना दिक करन बिल हो जिसको आपने यहां बदला हर बिल में आप इनकी मदद करते हो क्यू करते हो और T.R.S. के MPs ने साफ बताया कि हमें ओडर उपर से आता है जो हमारे चीफ मिनिस्टर कहते हैं हम करते है तो अच्ची तरह याद रखिए T.R.S. मतलब तेलेंगान राष्ट्रिय संग परिवार इनका लक्षे की चाई कुछ भी हो जाए नेशनल लवल पे नरेंद्रमोधी प्रधान मंत्री बना रहे कुछ दिन पहले याँ नरेंद्रमोधी जी आए कहते है T.R.S. और कॉंग्रेस एक जैसी पार्टिया है कोच निन्न मन्ना नरेंद्रमोधी गार वच्चन पुड़ू T.R.S. कॉंग्रेस पार्टिय रोंडे वोके रखमाईन पार्टिय लांच पड़न जर्गिंदी मगर चुनाओ से पहले नरेंद्रमोधी जी ने कमी नहीं कहा अगर एक जैसी पार्टिया है तो हर बिल में कॉंग्रेस पार्टिय ने BJP से लड़ाई की राफाल मामले पे हम नरेंद्रमोधी जी से लड़े जमीन अदिकरन बिल पे हम लड़े जहां भी कॉंग्रेस पार्टिय विचारदारा की लड़ाई लड़सकी हम लड़े आपके चीप पिनिस्टर ने राफाहिल माम लेपे कित्ती बार बातु भाई मनम मी मुख्यमांत्री इपड़ वरकु राफाहिल कुम्बको नंगुरिंची एपड़े न माट्ला डेडा कितनी बार केसी आर ने नरेंद्र वोदी पर आक्रमन किया इननी सारलो नरेंद्र मोडी गार की वित्रे कंगा केसी आर गारू आरो पनलु छेशिंडा उनके बाशन सुनिये एक बार टी आरेस के नेता ने नरेंद्र मोदी के बारे में राफाहिल के बारे में जमीन अधिकरन के बारे में इन चीजों के बारे में आक्रमन नहीं किया है यहां कॉंग्रेस पार्टी के घटबंधन की सरकार आने वाली है और जो सपना आपने देखा था जिसके लिए आप लड़े जिसकी मदद सोन्या गांधी जी ने की वो सपना कॉंग्रेस पार्टी पूरा करने जारी है और जो आपका सपना था यह दो इते मीर कललु गन्नरो पानी का नील्ल गुरिंचे अपने धन का धन का मना आदायम गुरिंचे निल्लू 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 और नियमकालू का सपना निल्लू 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 नियमकाल सपना महिदे ते मीर कन्नरो आप सपना नी कांग्रेस पार्टी पूर्ती जैस्तूंदी वो सपना कांग्रेस पार्टी आपके साथ मिलकर पूरा करेगी सरकार बदलने जारी है गटबंदन के सब कार्य करता हूं उसमें कहना चाहता हूं यह जो सरकार बनेगी आपकी सरकार होगी आपके विचारों की सरकार होगी और इस सरकार के हर आफिस में आपके लिए जगा होगी पहले हम KCR जी को यहां पे अराएंगे और पिर दिल्ली में नरेंद्र मोदी को 2019 में अराएंगे मध्यप्रदेश, राजस्तान, चत्तिसगार, तेलेंगाना इन सब प्रदेशों में BJP और TRS को हराय जाएगा आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और कास्तोर से जो महिलाएं आई है आप दूर-दूर से आई है आपका भी दिल से बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिद मुझे रिंग में जाना पड़ेगा वैसे मैं ब्राउन बेल्ट तो थी देखिए ये क्या ये चिटिंग होती है आप रिंग में डांस के लिए बुलाते और आप बगर सामने वाले को बोले बगर आप पड़क देते ये चिटिंग होती है तो मेरे साथ तो चिटिंग हुई है अब याई है अब याई है अब याई अब याई अब कुछ चोटे बच्चों से रिक्रेस्ट करूंगा वो आगे फोटो के लिए आजाए ये तो अब याई हाई वका प्राद है यूणीफम नी यूणीफमनी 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 है सिट आजब बच्चे, जल्ठी, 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 जल्ठी देखेगा, देखेगां, बचलो。 वाइ, जीव, द्रीआ, रागे माम दिखुड़े हैं यण, नहीं दिखुड़े हैं। रहे ज़िए जे ज़िए और रहे जिए ज़िए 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 जिए दुने आपर एक साइडे मोबल आपर इस पीचर दो पीचर बड़ा यक्षान करते हैं पोज वह फाइड वाला यहां कुला मातर हमें जो खो जो खो झाल तो दाओ कि जिस स्कुराख लेगा रै या या तेंक यू मम नच सी कर मैं है में यहीं करने पड़े चैनला है चीटा यग्रिय सर से रिक्वेस्ट करो हमारे सारे मैमानों को बुखके देखके उनका स्वावब करें किसे रिक्वेस्ट करोगा और सेज बनाएं दिर्शिगा पिरस्टोफर मुस्तकें थैंक्यू वो हमको पीच्छे वालो तू आखे रिकरता है नेक्स्ट ओलिवर क्रिस्टोफर ओलिवर क्रिस्टोफर थैंक्यू सलमान एहमद सलमान एहमद सलमान एहमद आशीश यादव सलमान आशीश यादव और अब रिक्वेस्ट करोगा कि एक केबल सौनित कुमार मिस्टर सौनित कुमार अंजली सौनित कुमार सौनित कुमार सौनित कुमार सौनित कुमार सौनित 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 थोड़ा से लेक्रा दू तु तेरा नीचे ले लेक्राव जे लेक्सा खाले स क्षिता में अ कर बना है अ कर दो आद कर रहा कर रहा है तो एखिपला इसे में आपर साय। अजो. दभूशी तुरूटूटिल एध नभूजीद? दभूजीद दभूज जओ, पलीज केक आप नहीं कराईजी दू. आज़ा कॉठो! आज़ा कॉपष़ पिछान काझा ठाल चाल तुट्टारी आज़ाएएगे। ख़्योGroupयु अप्यु कर रखे हैं भायो! हप़ी बार्दे दोयुुु हप़ी बार्दे दोयु! हप़ी बार देटर्नओे! हपय बार्दे दोयुुु पर रखे हपररा, फ misinformation दादा हो. खेंक्यू. सब भाहते हैं. तरहों करे दिखिते हैं. कारिया गिलाओ अपे करा दिखिते हैं. दादा आप पिछलो ये मुझे इतना आपथ-जाए. क्या कर दो? डुक मुझे रहते हैं. या दिस्टाहिए भही था. कि अद लिए आप तो परावाज है अरे यह देगिंगे अरे आप ज़ादे पीच्छा पिर जेंगे ज़ा हो गया आप एक पर देखे बस ओ गया चलो नाव ज़ा अरे अरे यह फोट और नाव अपने एक्षान करके बोजेश करेंगें, आपी बादी देटी दूस्री. के अजय करते हे लिए पे से जादी एक्षान करेंगें, घेटी जसे एक्षान करेंगें, विर नवा बादी कर्श्यों, भादी करेंगें, आरिक विक्षान करेंगें। सब के इतर बाइजाओ सिंु निकैर नेया आपे डीन केonces bouette कि मिचैंगरो कि ही डीन कि मारं बाली इन लेज के साथ करे बच्चे लोग सेlexia बतने के में कि मैंथे रिटा इक thểा दिरो बैटो राइड बैटो निचे बैटो अलीक मेर ऑसी रहे है इसकी ओ सब के ये यह लग साग्स वेलीक सबस्का है और भी पीटा इसे बाइड़ा इसकी पार जीछ एक को इक करहा हुआ एक दाज पना में भाँ दो ? इसना को बना हुआ अरवेन, अरवेन! वो यह बच्चे नहीं आ रहे तो छोड़ दो आरवेन, अरवेन! आर शुरू करता बना किया बच्कारा बना रहे! इस शुरू करता बसको दो इस पकड़ हो उसको बच्चा चोटा आज हम लोग यहां पर आये हैं 78 बर्दे हैं ब्रुशली जी का तो उनका बर्दे सलिब्रेट कर रहे और हमारे चीता भाई तो है यहां पर बहुत ही अच्छा समाज सेवा कर रहें नेक काम कर रहें जितने भी स्टूडेंट से उनको माश्रा आर्ट सिखा रहें कुमफो कराठे सब कुद नंचाक से लेके सारी चीज़े सिखाते हैं फ्री आफ दे कॉस्ट साड़े दस लाख बच्चीयों को वहां विमिन्स को लड़कियों को वो पुरा माश्रा आज सिखाते हैं और मैं रियली कॉंग्राजुलेट कियाना चाहती हूं कि हम लोग को इन्वाइट किया और आज इस इतना जितने भी और्फनेज के बच्चे हैं या जितने भी जो गरीब बच्चे हैं उन सब को किताबे बलून्स जो भी चीजे हैं बुक्स टी शर्ट सारी चीजे उनको दी भाई ने आज बुरुसली के बुरुसली जी के बर्दे पर इतना अच्छा आपने काम किया कितने लोग तो मुझे लगता है नहीं मना रहे लेकिन आप है जो दस साल से टैन येर्स से बुरुस किताजी मुझे भी थोड़ा मार्शल आट सिखा दिवेसे मैं ब्राउन बेल्ट हूँ ब्लक बेल्ट नहीं किया मैंने सीख लेती तो अच्छा होता बड़ उत्स वक्त तो पता नहीं प्राब्लम था नहीं अभी हम में राकी जो अभी जो उन्होंने ये जो आई सी एक ट्र मार्शल आट रिंग में कैसे उल्टा पल्टी मलब घूसे कराटे लाते क्या क्या कैसे कैसे लूंड करना है मैं सब सीख रही हूं और अभी मैं पिछले चे साथ दिन से तो सीखी रही हूं और मेरा थोड़ा बाक में थोड़ा प्राब्लम है बट सेल्फ डिफेंस सिखा रह और आप बगर सामने वाले को बोले बगर आप पड़क देते हैं यह चुटिंग होती है तो मेरे साथ तो चुटिंग हुई है उन्हें माफी मांगी है उन्हें पितना पता नहीं था तो माफ कर देना चाहिए मुझे लगता है हां मैं अचलि हमें पता नहीं था वह मुद्ध क्या था तो उन्हें का मुझे पता नहीं था अप आप नहीं हमें कुछ पता नहीं था ब्रे इसक면 को बात ने करें क्या माफिम चुका कर देंखिया अबδα कॉ घ्री में को biz तोडना है तोडना है बस कुछ भी लोग निउस बूर्ट के बारे में बात कर ले आज हमने केक कटा है और सब का मुँ मिठा करेंगे बुरूजी का बड़े हैं और मैं मार्शल अट सिख रही हूं यह इंपोर्टन्ट है यस मैं माफी मांगू ना मांगू वह अगर हमसे गलती होते हैं तो इंशाने माफिय मांग लेता है इंशान उसमें कुछी बड़ी बात है यह क्या थैंक्यू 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 अक्षर रश्निकांथ की 2.0 का फैंस बड़ी ही बिसब्री से इंतजार कर रहे हैं यह फिल्म हर लिहाज से भारती सिनिमा की सबसे बड़ी फिल्म है इस फिल्म को लेकर फैंस का क्रेज अभी से ही साथवे आफ्मान पर है बता दें कि रोबोट की सक्सेस के बाद इस फिल् लेकिन अब आप इंतिजार खतम होने वाला है वहीं आज हम आपको अपनी इस रिपोर्ट में यह बताएंगे कि आपको एफिल्म क्यों देखनी चाहिए साल 2010 में आई डारेक्टर शंकर की फिल्म रोबोट को लोगों ने खुब बसंद किया था साथी इस फिल्म में बॉक्स आफिस पर भी अच्छा बिस्नस किया था फिल्म में रशनी कांथ के साथ एश्वर्य राइबचन नजराइन थी अक्षे और रशनी कांथ की फिल्म का बजट 550 करोड बताया जा रहा है मेकर्स ने इस फिल्म पर जम कर पैसा बाहाया है यही वज़ा है कि ये फिल्म भार्थे सिनिमा के इतिहास में अब तक की सब से नहेंगी फिल्म बताई जा रही है इस फिल्म के VFX के लिए डारेक्टर शनकर ने किसी भी तरह का समझोता नहीं किया है और इसके लिए इंटरनेशन एक्सपर्ट की मदद ली है बॉलवट के खिलारी कुमार पिश्रे कुछ सालों से लगातार हिट पर हिट फिल्में दिये जा रहे हैं वहीं 2.0 में वो ट्रो मैन की भुमिका में नजल आने वाले हैं हाली में रिलीज हुए उनके इस फिल्म के लुक और मेकप के विडियो ने फैंस में काफी एक्साइटमेंट पैदा कर दी है फिल्म के पोस्टर में भी अक्षे को देखकर फैंस को डर लग रहा है कहना गलत नहीं होगा कि अक्षे का ये रोल उनका अपतर का सबसे कछिन रोल है ऐसे साज़ा मौली के डारेक्शन में बनी फिल्म बाहुबली की ही तरह ये फिल्म पूरे देश को कनेक्ट करती है इस फिल्म में साउथ के सुपस्टार रशनी कान की मौझूद की से जितना क्रेज साउथ इंडिया में बना हुआ है उतना ही क्रेज अक्षे कुमार के होने से नौर्थ इंडिया में भी बना हुआ है बाहुबली की ही तरह इस फिल्म को भी हिंडी, कमिल और तेलगू भाशाओं में रिलीज किया जा रहा है फिल्म की सबसे बड़ी यूएसपी है इसके वीएफेक्स यह भारत की पहली ऐसी फिल्म है जिसमें आपको बहुद ही शानदार वीएफेक्स नजर आने वाले है इतना ही नहीं इस फिल्म को पुरा 3D में ही शूट किया है ऐसे में फिल्म को देखने का मज़ा और भी दोगुना बढ़ जाएगा यह खबर देश भर में ATM, debit और credit card यूज़ करने वाले लोगों के लिए बहुत खास है खास इसलिए क्योंकि आपका ATM card बंध हो सकता है और यह होगा RBI के निर्देश आनुसार दरसल इस वक्त देश में दो तरह के ATM card इस्तमाल हो रहे हैं पहला card वो है जिसमें magnetic stripe यानि आपके card के पीछे काले रंग की पट्टी लगी होती है जबकि दूसरा card वो है जिसमें chip लगा होता है अगर आपके पास अभी तक magnetic stripe वाला card मौझूद है तो आप इसका इस्तमाल 31.12.2018 के बाद नहीं कर पाएंगे card की सुरक्षा के लिए RBI ने सभी बैंकों को ये निर्देश दिया है कि वो magnetic stripe वाले card को chip वाले card से replace करें और इसकी deadline 31.12.2018 है अगर इससे पहले आपका card replace नहीं हुआ तो वो बंध हो जाएगा Reserve Bank of India का मानना है कि stripe card के technology अब पुरानी हो चुकी है और ऐसा card बनाना भी बंध हो चुका है Magnetic stripe वाला card पूरी तरह से सुरक्षित नहीं थे इसलिए Magnetic stripe वाले card को EMV chip card से replace किया जा रहा है Reserve Bank of India ने 2016 में ही सभी bankों को यादेश दिया कि 30.12.2018 तक Magnetic stripe cards को chip वाले से replace किया जाए जिसके बाद bank ग्राहोकों को notification दे कर ये सूचना दे रही है कि वो अपना card replace करा ले बता दें कि Magnetic stripe card को chip वाले card से replace करने पर कोई fees नहीं देनी होगी अगर दोनों card में अंतर की बात करें तो काले रंग के Magnetic stripe पर ही आपके account की details मौजूद होगी इसी stripe की मदद से card swipe के वक्त machine आपके bank interface से जुड़ती है और process आगे बढ़ता है जबकि chip वाले card में सारी information चिप में मौजूद होती है EMV chip card में transaction के वक्त user को authenticate करने के लिए एक unique transaction code generate होता है जो verification को support करता है ऐसा Magnetic Stripe card में नहीं होता अगर आपने अब तक अपना Magnetic card replace नहीं कराया है तो 31 December 2018 से पहले chip वाले card से replace कर ले एक अमेरिकी नागरे के मारे जाने की वज़े से भारत का Sentinel द्वीप इंदिनों भारत के अलावा विश्व में सुर्ख्यों में है अंदमान नीकोबार द्वीप समूह में स्थे 300 द्वीपों में से एक Sentinel द्वीप की दूरी राजधानी पोर्ट प्लेयर से 50 किलोमीटर है पर पिछले 60,000 साल से इंसान तो रह रहे हैं लेकिन वो आम जन जीवन से पूरी तरह से कटे हुए रहते हैं यहां के निवासियों को अपने इलाके में किसी भी तरह का इंसानी दखल पसंद नहीं है यहीं वज़े है कि सरकार भी इनकी बस्तियों तक नहीं पहुँच पाती है जिसकी वज़े से इस द्वीप पर रहने वाले लोगों की जन गरना भी नहीं हो पाती कहते हैं हवाई सर्वे पर इनकी जन संख्या का आंकलन किया जाता है साल 2011 में की गई जन गरना के मुताबिक इस द्वीप पर 10 घर हैं जिसमें 100 से भी कम लोग रहते हैं हाला कि इनके रहन सहन, खान पान और भाशा संस्कृती की कोई जानकारी नहीं है महस्ते इस वर्ग मील में सिम्टे इस छोटे से सेंटिनल ग्वीप पर कई बार सुनामी और तूफान जैसी आपदाय आएं इसके बावजूद यहां के लोग खुद को बचाय रखे हैं प्राकृतिक सौंदारी को समेटे हुए ये छोटा सद्वी भाहर से जितना खूबसूरा दिखता है अंदर से उतना ही खतरनाक है कहते हैं इस ग्वीप पर जब भी को इनसान जाने की कोशिश करता है तो वो शायद ही वहां से वापस लोट कराता है इसलिए सरकार ने से प्रतिबंधित शेत्र घोशित कर रखा है हाली में 27 साल के अमेरिकी टूरिस्ट जॉन एलिन चाओ यहां के जनजातिय लोगों से मिलने उत्तरी सेंटिनल द्वीप गए थे ये जानते हुए भी कि इस द्वीप पर रहने वाले आदिवासियों के साथ किसी भी तरह का संपर्क बनाना साफ मना है आदिवासियों से मिलने गए चाओ का शव 20 नवेंबर को नदी के किनारे पाया गया बताया जा रहा है कि तीर मार कर उनकी हत्या की गई थी तो अही साल 2004 में आई सुनामी के वक्त सरकार ने कोसगाड के हलिकॉप्टर सेंटिनल द्वीप पर भेजे थे जिससे सेंटिनल आदिवासियों की साहयता की जा सके लेकिन आदिवासियों ने हलिकॉप्टर पर ही तीर चलाने शुरू कर दिये थे भारत के तीन तटिये शहर कोलकाता, चेननाई और विशाखा पतनम से पानी के जहास के जरिये या हवाई जहाद से अंडमान निकोबाद द्वीप पहुँच सकते हैं बंगाल की खाड़ी में स्थित होने की वज़े से इस द्वीप पर सडक मार्ट से नहीं पहुचा जा सकता है बॉलिवट के तमाम मशूर गाने में अपनी आवाज दे चुके और असी और नबे के दशक में एक से बढ़कर एक सूपर हिट गाना गाने वाले पॉपुलर प्लेबैक सिंगर मुहमद अजीज का मंगलवार को निधन हो गया खबरों की माने तो अजीज कॉलकता से मॉंबई पहुचे थे जहां हाठ में हुई परिशानी के वज़े से दो पहरतीन बज़े उनकी तब्यत बिगड़ गई खबरों की माने तो ड्राइवर ने उन्हें नानवती हॉस्पिटल में अड्मिट किया और इस बात की जानकारी उनकी बेटी सना को दी बता दे कि इसके बाद डॉक्टरों ने उनकी निधन की खबर सुना दी मॉहमद अजीज की जितनी बात की जाए उतनी कम है बता दे अजीज अपने संगर्ष के दिनों में म्यूजिक डिरेक्टर अनु मलिक के घर भी जाया करते थे और एक दिन अनु ने अजीज को रिकॉर्डिंग रूम में बुलाया और फिल्म मर्द का टाइटल सॉंग मर्द तांगे वाला गाने को कहा बता दे कि इसी गाने से मुहमद अजीज को बड़ी पहचान मिली थी थंडे बड़े बादे बादे शॉंग में बुलाया महल में हैश्टाग मीटू ने एक बार फिर भुचाल ला दी है ये तो सभी जानते ही है कि सोशल मीडिया पर हैश्टाग मीटू इस कदर चाया वा था कि दिन पर दिन बढ़ता जा रहा था आलम ये था कि आए दिन बड़ी बड़ी हस्टियों के चेहरे हैश्टाग मीटू के जरीए बेनकाब हो रहे थे और अब एक बार फिर इस मूवमेंट में नया मोड आया है खबरों की माने तो हॉनो के प्लीज के सेट पर मौजूद असिस्टेंट कोरियोग्रफर रही डेजी शा को पुलिस ने अपना बयान दर्ज कराने को कहा है बता दे कि फिल्म हॉनो के प्लीज के जिस गाने के दोरान नाना तरुश्री की कॉंट्रुवर्सी की शुरुवात होई उसको डेजी शा जाने माने कोरियोग्रफर गनेश अचारे के साथ मिलकर कोरियोग्राफ कर रही थी और उन दिनों डेजी शा गनेश अचारे को असिस्ट किया करती थी शायद यही वज़ा है जिससे पुलिस ने डेजी शा को ये नोटिस भेजी है वैसे आपको बता दे कि हाल ही में हुए एक इंटेवियो के दोरान डेजी शा ने ये साफ कह दिया था कि वो फिल्म हॉनों के प्लीज के सेट पर तनुश्री को डांस डेप सिखाने जाती थी और लगातार दो दिनों तक सब कुछ ठीक रहा लेकिन तीसरे दिन कुछ ऐसा हुआ जिससे तनुश्री का मोड खराब हो गया खेर अब देखना तो ये होगा कि टेजी शा अपने बयान में क्या कुछ कहती है और उनके बयान से पुलिस को इस केस में कितना फाइदा होता है